गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज है date May of fourteen two thousand twenty three. आज को जो वीडियो है वो है रिलेटेड कि कल हमारे केस में कितनी प्रतिशत संभावना है कि हमें कल स्टे मिल जाए या हमारे पक्षों को कुछ इस तरीके से रखा जाए कि हमें जो है उस पर बेनिफिट मिल जाए। तो आगे बढ़ने से पहले पहले तो मेरी एक रिक्वेस्ट है गाइस कि मैं सिर्फ कुछ ही स्टेप दूर हूँ अपने फर्स्ट वन थाउजेंड सब्सक्राइबर से। आप लोगों की सपोर्ट की वजह से यहाँ तक पहुँचा हूँ, तो आप प्लीज़ जो है अगर सब्सक्राइब नहीं कराया चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है वहाँ पर जाके ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि आपको जो है लेटेस्ट अपडेट इस केस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। दूसरी बात, मुझे काफ़ी सारे नेगेटिव कमेंट्स आए थे, पॉजिटिव की संख्या उससे बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने सोचा था कि पर नेगेटिव कमेंट्स अगर एक भी आता तो आप जो है डीमोरलाइज होते हैं, डीमोटिवेट होते हैं, तो मैंने उनको जो है सोचा था कि मैं इस पर वीडियो नहीं बनाऊंगा, पर आप लोगों के फिर मुझे कमेंट्स आए, कॉल्स आए कि भाई आप जो है इस पर वीडियो बनाओ ताकि हमें अपडेट मिलती रहे। तो इसके लिए जो है मैं वीडियो कंटिन्यू रखूँगा, मैं आपको अपडेट इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। कल जब हियरिंग होगी मैं कोर्ट में जाऊँगा, वहाँ पे जो भी ऑब्जर्वेशंस होंगी वो देखूँगा और फिर भी जो भी अपडेट होगी मैं आपको बता दूंगा एज सुन एज पॉसिबल, मतलब बहुत जल्दी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा सीधा वीडियो डाल के। तो कल हमारा पक्ष जो रखेंगे वो रखेंगे आर एन माथुर साहब, लेकिन बिफोर गोइंग फर्दर एक मैसेज है उन नेगेटिव लोगों के लिए।
हम सब खुश हैं, मैं सबसे ज्यादा खुश हूं और ये बात बताने में मुझे बिल्कुल भी आपत्ति नहीं है कि दुनिया कुछ भी कर ले, मैं और आप लोग और जितने भी पॉजिटिव लोग हैं सब के सब जिंदा हैं।
तो I hope कि जितने भी आप और मैं पॉजिटिव लोग हैं वो अभी ज़िंदा हैं। तो अब देखते हैं, देखो कल जो हियरिंग होने वाली है उनमें आर एन माथुर साहब अपीयर करेंगे, लीड करेंगे केस को, राम प्रताप सैनी जी होंगे, आशीष जी होंगे, सारे एडवोकेट्स होंगे, पर लीड उनको आर एन माथुर साहब करेंगे। अब वहाँ पे जो चीफ जस्टिस होंगे और यहाँ पे जो एक्टिव सीजे हैं राजस्थान high court के वो हैं Manindra Mohan Srivastava, the acting chief justice of Rajasthan high court. और डीबी के पास है, डबल बेंच है, तो दूसरे जो एडवोकेट हैं वो हैं अनिल उपम, अनिल कुमार उपम, ये जो एडवोकेट है। अब जो वीडियो में जो था वो मैंने आपको बता रहा था कि कितने परसेंट हमारे पास चांस हैं कि हमारे हमको जो है थोड़ा बेनिफिट मिल जाए इस केस में। तो जब मैंने पहले मैंने सोचा कि पहले जजेस देखते हैं कि थोड़े आ, मतलब इनके पुराने जजमेंट्स तो ऐसे नहीं है कि इन्होंने कितना मतलब स्टूडेंट्स का फेवर करा है या कुछ ऐसे पक्षों में जो है इन्होंने जजमेंट दिए, तो अपन बस एक आइडिया लगा सकते हैं कि अपन को आइडिया मिल जाएगा। तो जो honourable mister justice Manindra Mohan Srivastava हैं, जो एक्टिव सीजे हैं राजस्थान high court के, तो मैं इनकी जब प्रोफाइल पढ़ रहा था तो मैंने देखा ये खुद जो है जो यहाँ पर मैंने देखा था बार काउंसिल के मेंबर रहे थे। इसके अलावा जो है ये मेंबर भी थे board of studies and academic council के, तो मतलब इनको स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है वो वाकई में पता होगी, ऐसा मैं मान के चलता हूँ। ठीक है, कोई भी स्टूडेंट जो है जानबूझ के उनको पता होगा कि कितना कंपटीशन होता है, चार साल में एक बार एग्ज़ाम होती है, कितनी दिक्कत आती है स्टूडेंट्स को, पूरे साल वो मेहनत में लगे रहते हैं। तो देखा मैंने और काफ़ी सारे सोशल जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके साथ भी ये टच में है, ये खुद भी मेंबर हैं रोटरी इंटरनेशनल के, ठीक है, जो एक तरीके से आप मान सकते हो एक, एक जो है चैरिटी टाइप में ऑर्गेनाइजेशन मान लो आप उस तरीके से। इसके अलावा जो है ये खुद मेंबर रहे हैं, मैंने आपको बता दिया यहाँ पर board of studies academic council Guru Ghasidas university Bilaspur Chhattisgarh में। तो ऑब्वियसली बात है, मैं एक अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि इन्हें स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम पता होगी। और थोड़े अगर लाइट अगर रहेंगे सर कि मतलब थोड़ा सा अगर अपने सोच के चलें कि अगर ये स्टूडेंट्स के साथ इतने इनरोलमेंट है, सोशल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, तो अपन मान सकते हैं कि थोड़े लिबरल टाइप के जजेस जज होंगे, ऐसा मान के चल सकते हैं अपन। तो अपने पास थोड़ा सा अब स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम को अगर हमारा पक्ष स्ट्रांग होगा, सुप्रीम कोर्ट के हमारे पास जजमेंट हैं, कुछ ऐसे जो यूपीएससी की वेबसाइट है वहाँ पर स्पेशली ये मेंशन किया हुआ है कि जो रिजर्वेशन है वो किस तरीके से दिया जाएगा, किस तरीके से कैटेगराइज किया जाएगा, जो रिजर्व कैटेगरीज हैं उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा रिजर्वेशन का, तो वो सारा वहाँ पर मेंशन है। तो ऐसे डॉक्यूमेंट्स एटलीस्ट उन्होंने प्रिपरेशन कर रखे हैं एडवोकेट साहब ने सारे, जिनके पक्ष पर हमारे पास इस केस में जो है एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। ठीक है, अब दूसरी बात मैं बता दूँ आपको, एक्स सर्विसमैन जो है, जिनकी देखिए जिनकी cut off नहीं दी है, एक्स सर्विसमैन हो गए, पीएच हो गए, स्पोर्ट्स कैंडिडेट हो गए, इन सब की भी, तो देखो इनका भी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। एक्स सर्विसमैन को तो उन्हें रिजर्वेशन देना ही होगा। इसके पीछे रीज़न ये है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अग्निवीर स्कीम शुरू करी है। अगर यहाँ पर एक्स सर्विसमैन को रिजर्वेशन नहीं मिलता तो आप ये मान के चलो कि अग्निवीर स्कीम के जो कैंडिडेट्स होंगे वो भी इस चीज़ पे ऑब्जेक्शन कर सकते हैं कि जब एक्स सर्विसमैन को ही रिजर्वेशन नहीं मिल रहा तो जब हम चार साल बाद रिटायर होकर जाएंगे हमें कौन सी स्टेट में रिजर्वेशन मिलेगा। आप समझ रहे हैं मेरे पॉइंट को? तो इस वजह से जो है उनका भी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है यहाँ पर। बाकी मुझे लगता है कि कल स्टे आने के चांसेस बहुत हाई हैं और जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much and have a great day.